ये देखिए दोस्तों, एक नई अपडेट जिसमें बताया गया upgrade scheduled new UPI experience await. यहां पर आप देखेंगे अपग्रेड नाउ की ऑप्शन आ रहा और नीचे में I don't want to upgrade आ रहा और बताया जा रहा कि देखो Paytm UPI is now powered by four bank और SBI, YES Bank, उसके बाद HDFC Bank, Axis Bank और नया upi id आपका ऑटोमेटिक क्रिएट होगा 23 जुलाई 2024 के बाद से। अच्छा, ये अपडेट क्या है? तो जब आप Paytm में नया अकाउंट खोलते हैं और यूपीआई से लिंक करने जाती हैं तो इसी प्रकार से आपको भी दिखाएगा और बोलेगा कि आप अपग्रेड नाउ पर क्लिक करिए, उसके बाद ही आपका upi id वगैरह मिल पाएगा। पहले ये होता था कि आप लोग जो है Paytm के यूपीआई लिंक करने जाते थे, बैंक अकाउंट लिंक करते थे, तो आपका वहां पर upi id क्रिएट हो जाता था। लेकिन अब ये वाला अपडेट आ रहा जिसमें बताया जा रहा कि आप अपग्रेड करिए, अगर आप अपग्रेड नहीं करते हैं तो ऑटोमेटिक 23 जुलाई 2024 के बाद आपका upi id क्रिएट हो जाएगा। तो ये कैसा अपडेट है? तो अगर आप Paytm में नया अकाउंट खोलते हैं और बैंक अकाउंट वहां पर लिंक करने जाती हैं तो ये अपडेट आपको वहां पर देखने को मिलेगा। देखिए, मैं आपको बताऊं कि Paytm का यूपीआई अब जो है थर्ड पार्टी हो चुका है, जो कि चार बैंकों के साथ उन्होंने पार्टनरशिप किया है, जिसमें Axis Bank हो गया, State Bank of India हो गया, HDFC हो गया और YES Bank हो गया। और ये जो है थर्ड पार्टी के तौर पर आपको यूपीआई दे रहा है। मैंने आपको पिछले वीडियो में सूचना दे दिया था कि एट द रेट Paytm जो यूपीआई हैंडल था वो यूपीआई हैंडल अब समाप्त हो चुका है, जो कि मैंने आपको प्रूफ के साथ बताया था। अगर आप पहले से भी Paytm का यूपीआई इस्तेमाल करते हैं तो आपको अब नया यूपीआई हैंडल बनाना पड़ेगा और कैसे बना पाएंगे ऑलरेडी डिटेल में वीडियो दे चुका हूं, नहीं देखे हैं तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, देख लीजिएगा एक बार। तो अब जो आपका upi id बनेगा यही चार बैंकों जो कि PT Axis, PT SBI, PT Yes और PT HDFC, at the rate के बाद ये लिखा मिलेगा, जो कि अलग अलग चार बैंकों के साथ आप upi id एक्टिवेट कर सकते हैं और जिसे आप प्राइमरी बनाना चाहे उसे आप बना सकते हैं। अब होता यह है कि आप अगर नया अकाउंट Paytm का खोलते हैं तो उसमें यूपीआई लिंक करने जाओगे तो ये बोलेगा कि आप अपग्रेड करिए, क्या आप जाना चाहते हैं या नहीं ये चार बैंकों के साथ, क्योंकि Paytm का जो upi id है वो Paytm का खुद का नहीं बल्कि ये चार बैंकों का upi id मिलेगा। तो अगर आप नहीं जाना चाहते हैं तो आप Paytm पर यूपीआई नहीं इस्तेमाल कर सकते हैं, इसलिए आपको अपग्रेड वाला ऑप्शन को चुनना पड़ेगा और आपको नया upi id जो मिलेगा इनके जो चार बैंक पार्टनर है उनके साथ वाला ही मिलेगा, जो कि मैंने आपको बताया एट द रेट के बाद PT Axis, PT SBI और PT Yes और HDFC, यही आपको मिलेगा। तो अगर आप इससे ऑप्ट आउट होना चाहते हैं इसका मतलब आप जो है नहीं इस्तेमाल कर पाएंगे Paytm पर यूपीआई। तो नया अकाउंट अगर आप Paytm का खोलते हैं तो आप या तो अपग्रेड करिए, नहीं तो उसके बाद ऑटोमेटिक ये लोग क्या करेंगे कि upi id आपको बनाकर दे देंगे, जो कि इनके चार बैंक जो पार्टनरशिप में है उसके साथ। और आपको ये लोग मैसेज भी दे देते हैं कि देखिए हम चार बैंकों के साथ पार्टनरशिप किए हुए हैं और आपका नया upi इन्हीं बैंकों के साथ जो है क्रिएट होगा। तो या तो आप अपग्रेड करेंगे तो आपका जो upi id है वो आपका अलग जो चार बैंक है उसके साथ बन जाएगा, नहीं तो ये लोग एक टाइम दे देंगे आपको कि ऑटोमेटिक आपका upi id ये बन जाएगा। और जब आप लिंक करने जाएंगे बैंक अकाउंट, ये आपको शो होता है जो कि नए अकाउंट पर। पुराने वाले अकाउंट पर भी आपको अपग्रेड करने की जरूरत होता है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। और अभी आप नया अकाउंट paytm का खोलते हैं तो paytm वॉलेट, paytm का फास्टैग, सेविंग्स अकाउंट वगैरह नहीं खोल सकेंगे क्योंकि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से रोक लगा हुआ है। तो देखो मैंने आपको डिटेल में बता दिया। इस वीडियो फिलहाल इतना ही, मिलती है फिर एक नए वीडियो में। और कोई समस्या हो रहा है paytm से जुड़ा हुआ तो आप मुझे वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइएगा। कुछ लोगों को ये चीजें समझ में नहीं आ रही होगी कि अपग्रेड करना है या फिर नहीं करना है, तो वो मैंने आपको बता दिया। मिलते हैं नए वीडियो में, धन्यवाद।